हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और आज 23 अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान के बीच एक हाई प्रेशर मैच में भारत ने पाकिस्तान को चार विकेट से हरा दिया है। एंड गेस व्हाट, इस मैच के हीरो कौन थे? No doubt virat_kohli। Rohit Sharma toss जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया, जिसे अर्शदीप सिंह ने सही प्रूफ कर दिया जब उन्होंने जीरो रन पे बाबर आजम को आउट कर दिया। कुछ देर बाद रिजवान भी आउट हो गए और जैसे तैसे करते हुए पाकिस्तान टीम 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पे एक सौ उनसठ रन बना ली और भारत को 160 रनों का टारगेट दिया। पाकिस्तान के खिलाफ खराब शुरुआत का सिलसिला भारत का यहाँ भी जारी रहा और केएल राहुल और रोहित शर्मा दोनों लोग चार-चार रन बना के आउट हो गए और कुछ ही देर बाद सूर्य कुमार यादव भी 15 रन बना के आउट हो गए। यहाँ से सारा का सारा प्रेशर विराट कोहली पे आ गया था। विराट कोहली ने हार्दिक पांड्या के साथ मिलकर एक अच्छी साझेदारी करके भारत को संभाला और भारतीय टीम को जीत के एकदम दहलीज तक ला दिया था। इस मैच का लास्ट ओवर एकदम हृदय गति बढ़ा देने वाला लास्ट ओवर था। आखिरी ओवर में भारत को जीत के लिए 16 रन की जरूरत थी। तब मोहम्मद नवाज ने पहली गेंद पे हार्दिक पांड्या को आउट कर दिया। हार्दिक पांड्या ने 40 रन की बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिंग खेली थी। दूसरी गेंद पे कार्तिक ने एक रन लेकर विराट कोहली को स्ट्राइक दिया। तीसरी गेंद पे विराट कोहली ने 2 रन लिया। चौथी गेंद पे विराट कोहली ने सिक्स मारा और यह बॉल हाइट की वजह से नो बॉल हुई। अगली गेंद पे नवाज ने वाइड फेंका। उसके बाद फ्री हिट पर कोहली ने 3 रन लिया। इसके बाद दिनेश कार्तिक आउट हो गए। अब अगली गेंद नवाज ने वाइड फेंक दी और उसके बाद वाली गेंद पे अश्विन ने 1 रन लिया और भारतीय टीम यह मैच 4 विकेट से जीत गई। विराट कोहली को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिला। स्पोर्ट्स अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद।